हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में नई रिक्रूटमेंट आ चुकी है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका स्वागत है। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मैंने ना अलग-अलग ज़िले की रिक्रूटमेंट की अपडेट आपको दे दी है। नीचे कमेंट सेक्शन में प्लेलिस्ट में मिलेगा वीडियोस, उसको जाकर चेकआउट कर लीजिए। आपके डिस्ट्रिक्ट से अगर रिक्रूटमेंट आई है आपको वहाँ से पता चल जाएगा। याद रखिएगा, ये वैकेंसी अगर आपके ज़िले के नहीं है तो वो सब वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको पता चल सके कि आपके ज़िले से आई है अथवा नहीं। बाय द वे, मैं डे टू डे हर दिन जो है कस्तूरबा गांधी की रिक्रूटमेंट अभी लाता रहूँगा। एक्चुअली मैं नहीं लाऊँगा, सरकार लाती है। मैं अब तक न्यूज़ जो है शेयर करता हूँ, ऑथेंटिक न्यूज़, यानी कि वो फेक न्यूज़ वगैरह नहीं। तो यहाँ से देखिए ऑफिशियल में जो यहाँ से देखो, सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ से दिख रहा होगा राइट साइड में। ये देखिए, वेट अ मिनट, सॉरी, ये देखो यहाँ से आपको जो है एप्लीकेशन फॉर्म दिख रहा होगा। यहाँ पे आपको अपनी फ़ोटो जो है आधी पे सिग्नेचर करना है और आधा फोटो पे सिग्नेचर करना है। यहाँ पे मोबाइल नंबर वगैरह आपको यहाँ पे अपनी एकेडमिक इन्फॉर्मेशन देनी है। इसी तरह से नीचे आपको जो है जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में अपने सर्टिफिकेट और मार्कशीट वगैरह ऐड किया है वो उसकी डिटेल्स यहाँ पे, इसके बाद लास्ट में आपको यहाँ पे सिग्नेचर करना है। रसोईया के लिए अलग से है, ये टीचर्स के लिए यहाँ से अलग से इन्फॉर्मेशन दी हुई है। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता देता हूँ कि किस किस पोस्ट की रिक्रूटमेंट आई हुई है वो देख सकते हो आप। और आखिरी दिन जो है अप्लाई करने का वो क्या है वो भी मैं आपको बता दूंगा। देखिए, 14 फरवरी 2023 के अकॉर्डिंग जो है ये वैकेंसी निकाली गई है। कब निकाली गई है? 24 फरवरी को जो है डिटेल्स दे दी गई थी। अब यहाँ से आप देख पाओगे, यहाँ देख लो 20 अप्रैल 2023 को एनी हाउ आपका जो है पहुँच जाना चाहिए एप्लीकेशन फॉर्म। ये लास्ट डेट भी मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। पोस्ट कौन कौन सी आई है वो आप देख लीजिए, यहाँ से आपको दिख रहा होगा। इंग्लिश टीचर की रिक्रूटमेंट आई है, 22,000 सैलरी मिलेगी। और मुख्य रसोईया की रिक्रूटमेंट आई है जिसमें कि 8वीं पास होना ज़रूरी है, सहायक रसोईया के लिए भी सेम। और कोई भी बीमारी संक्रामक यानी कि कंटीजीनियस जो है डिजीज़ नहीं होना चाहिए। मैक्सिमम एज की बात की जाए तो 45 है और मिनिमम एज 25 है। तो अगर आप इस क्राइटेरिया को फुलफिल करते हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। एड्रेस जो है किस एड्रेस के नाम पे चस्पा करनी है, किसके नाम पे भेजनी है, तो यहाँ से देख लीजिए आप। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय, समस्त खंड शिक्षा अधिकारी कार्यालय, बी आर सी डाइट मऊ के स्थान पे आपको ये 10 अप्रैल 2023 के शाम 5 बजे से पहले पहुंच जाना चाहिए। याद रखिएगा, जो भी प्रमाण पत्र वगैरह हैं वो लेकर जाएं, इंटरव्यू जो हो या फिर ये मेरिट लिस्ट निकालेंगे उसके बारे में भी मैं आपको जानकारी दे दूंगा। और लिफाफा के ऊपर जो है आपको विषय का नाम और जिस आवेदन जिस पद के लिए आप आवेदन कर रहे हो वो ज़रूर लिखा हुआ होना चाहिए ऊपर में ही, अदरवाइज़ ये कंसीडर नहीं करेंगे। टेट पास और भी जो बीएड है, आधार कार्ड है और भी चरित्र प्रमाण पत्र हैं, उनमें सेल्फ अटेस्टेड होना ज़रूरी है। और अपना स्व पता यानी कि अपना पता लिखा हुआ होना चाहिए। दो लिफाफे आपको भेज देने हैं और रजिस्टर उसमें जो है डाक टिकट होने चाहिए निर्धारित। यहाँ पे पैसे की बात नहीं की गई है। पचास पचास रुपये के आप जो है ज़रूर उसमें डाक टिकट लगा देना। कहीं पे पैंतालीस रुपये, कहीं पे पचास, कहीं सत्ताईस, कहीं तीस मांगा जा रहा है, लेकिन यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा है। अगर आपका घर ज़िले से दूर पड़ता है तो पचास पचास के टिकट ज़रूर लगा दें, अदरवाइज़ ये कंसीडर नहीं करेंगे। तो ये वैकेंसी जो है मऊ से आई हुई है, उत्तर प्रदेश से। इससे पहले भी उत्तर प्रदेश की बहुत सारी वैकेंसी कल मैंने वाराणसी की डाली थी, उससे पहले बदायूं की, उससे पहले फिर मुजफ्फरनगर की मैंने डाली हुई है। तो और भी आते समय और भी वैकेंसीज आएगी, मुझे याद नहीं रहता है कि किस ज़िले से मैंने अभी तक डाली हुई है। दस बारह वीडियो डल चुकी है। कमेंट में आप अपने ज़िले का नाम ज़रूर लिख दें ताकि जब भी आपके ज़िले से रिक्रूटमेंट आए तो मैं वहाँ पे वीडियो आपके लिए बनाकर आपको आग जो है जगा सकूँ कि अप्लाई करने का समय आ गया है। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.